हम्म तो bcom फर्स्ट ईयर के प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का shankar sir की क्लास में। आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ Business Environment के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। वैसे एक वीडियो अपलोड हो चुकी है जहां पर मैंने आपको डिटेल से सारे एमपी क्वेश्चन बताए हैं, हर एक यूनिट के, हर एक यूनिवर्सिटी के लिए, साथ ही साथ एमसीक्यू के क्वेश्चन भी बताए हूँ। आज जिन क्वेश्चनों में मैं जिन क्वेश्चन में बताया हूँ उनमें से जो बहुत इंपॉर्टेंट है और जिनकी थ्योरीज आपको पता होनी चाहिए, थोड़ा सा एक्सप्लेन करना पड़ेगा ताकि आप उनको बेहतर तरीके से समझ सकें और याद करके एग्जाम में अच्छे से लिख सकें। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उन क्वेश्चनों को मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा, आपको समझाऊंगा कि उनका मतलब क्या होता है, ताकि आप उनको अर्थ सहित समझ करके अच्छे से याद करके अच्छे से लिखें और एग्जाम में पूरे पचहत्तर में पचहत्तर अंक ला के पास होएं। तो चलिए बिना किसी तरीके स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सबसे हम लोग, अ, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे मुद्रास्फीति। यूनिट वन काफ़ी सरल है, यूनिट टू से आपके एमपी क्वेश्चन स्टार्ट है, एमपी नहीं मतलब थोड़े टफ क्वेश्चन स्टार्ट है। तो हम सबसे पहले पढ़ने वाले हैं मुद्रास्फीति। मुद्रास्फीति को बहुत सारे बच्चे नहीं जानते और मुद्रास्फीति से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। देखिए बुक में क्या है वो मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। पहले अ, मुद्रास्फीति की परिभाषा और अर्थ में बताया है कि मुद्रा के मूल्य में सामान्य परिवर्तन होता रहता है, जिनका देश के उत्पादन, उपभोग, वितरण और रोजगार पर काफ़ी व्यापक असर पड़ता है। मुद्रा मूल्य में परिवर्तन दो दशाओं में होता है। जब सामान्य मूल्य स्तर वृद्धि अथवा मुद्रा के मूल्य में कमी आती है तो इसे मुद्रा का प्रसार या स्फीति कहते हैं। इसके विपरीत जब सामान्य मूल्य स्तर में कमी और मुद्रा के मूल्य में वृद्धि आती है तो इसे मुद्रा का संकुचन या मुद्रा अस्फीति कहा जाता है। ठीक है, इसको लेकर के बहुत सारी परिभाषा बनी हुई है। आ, परिभाषा एक, परिभाषा दो, परिभाषा तीन करके आपको इसके आंसर में दिया गया है। ये आपको कहाँ मिल जाएगा, ये आपको इसी चैप्टर में, आ, अच्छा अजय माला अगर आपने लिया होगा तो अजय माला में पृष्ठ नंबर आपको सत्तावन में मिलेगा। तो देखिए एक परिभाषा, एक्चुअल मुद्रास्फीति होती क्या है अब मैं आपको बता रहा हूँ। मुद्रास्फीति वह परिस्थिति होती है जिसमें मुद्रा का मूल्य गिर जाता है और वस्तुओं की कीमत बढ़ जाती है। तो मुद्रा की वैल्यू गिर जाना पर वस्तु की कीमत बढ़ जाना मुद्रास्फीति कहलाता है। ठीक है, तो मुद्रा धीरे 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 कम होते जाती है। ठीक है, मुद्रा की वैल्यू धीरे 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 कम हो जाती है लेकिन कीमत बढ़ते जाती है, वस्तु की कीमत बढ़ते जाती है। यह स्थिति मुद्रास्फीति की होती है। हमारे देश से भी ऐसे नीचे कई देश हैं जिनकी मुद्रा की वैल्यू बहुत नीचे है, बहुत ज़्यादा नीचे है। हम लोग अमेरिका के डॉलर या इंग्लैंड के पाउंड से कंपेयर करते हैं कि उनकी एक डॉलर से कितना कम है हमारा एक रुपया, मतलब उनका ज़्यादा है हमारा कम है, हमारा बहुत वैल्यू कम है। उनका एक सिक्का समझ लो लगभग यहाँ के लगभग पचासी तिरासी रुपये के बराबर है और हमारा ऐसे एक एक करके चौरासी पचासी सिक्के लगेंगे उनके एक सिक्के की कंपेयर करने के लिए। वैसे ही वियतनाम और बहुत सारी जगह आप जानते होंगे जहाँ पर दो सौ चवालीस, तीन सौ, ढाई सौ तक के हमारा एक रुपये का वैल्यू वहाँ पर उतनी ज़्यादा है।
मतलब उनका तो हमारे एक रुपए से भी नीचे है, काफ़ी काफ़ी नीचे है। वो अगर वो लोग डॉलर से कंपेयर करेंगे तो बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा, बहुत ही ज़्यादा। तो यह एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें मुद्रा की वैल्यू घटते जाती है पर वस्तु की कीमत बढ़ती है, यही मुद्रास्फीति कहलाती है। ठीक है, अगला देखिए, अगला आपको जो विशेष पॉइंट पढ़ना है वो है औद्योगिक रुग्णता। औद्योगिक रुग्णता को औद्योगिक बीमारी भी कहते हैं। ठीक है, ये आपको कहाँ मिलेगा? ये आपको मिलेगा पृष्ठ नंबर अजय माला में लगभग साठ में। औद्योगिक रुग्णता होती क्या है, देखिए पहले बुक के हिसाब से पढ़िए, सुनिए। वर्तमान समय में औद्योगिक रुग्णता की समस्या गंभीर होती जा रही है, क्योंकि इसका दुष्प्रभाव न केवल कर्मचारी पर पड़ता है बल्कि संपूर्ण अर्थव्यवस्था और समाज की समाज पर इसका दुष्प्रभाव पड़ता है। औद्योगिक बीमारी से ऐसा यह है कि किसी औद्योगिक इकाई में निरंतर हानि होने से परिणाम स्वरूप उसके संचित कोष खत्म हो चुके हैं, उसके पूंजी का क्षय हो चुका है एवं संयंत्र और मशीनें उत्पादन करने योग्य स्थिति में नहीं रहा। इन कारणों से जब औद्योगिक इकाई अपने श्रमिक और लेनदारों और देनदारों के प्रति अपने दायित्व को पूरा करने में असमर्थ हो जाती है, इसको ही रुग्ण की स्थिति कहते हैं। तो कुल मिलाकर आपने समझ लिया होगा, किसी बिजनेस की स्थिति जब ऐसी हो जाए कि ना तो वो अपने दायित्वों का भुगतान कर पा रही है, ना तो उनके मशीन ठीक से काम कर पा रहे हैं, ना तो उनके पास उतना पूंजी है जो संचय कर कर से आता है, वो पूंजी भी समाप्त हो चु-, हो चुकी है। तो जब किसी भी तरह से उसके पास वित्त की व्यवस्था ही नहीं है, ना ही कोई संपत्ति है जो उसके काम आ सके उसके व्यापार को चलाने के लिए, तो ऐसी स्थिति को हम औद्योगिक रुग्णता कहते हैं। औद्योगिक रुग्णता मतलब औद्योगिक बीमारी कहते हैं। ठीक है, ये समझ में आ गया। अब औद्योगिक बीमारी कैसे होती है, किन कारणों से होती है, इस पे बहुत सारे पॉइंट हैं जो आप अपने मन से लिख सकते हैं। किसी उद्योग के अंदर बीमारी क्यों आ जाती है? एक होता है नए परिवर्तन। हो सकता है आप बहुत अच्छी कंपनी है बिस्कुट बनाने की, लेकिन मार्केट में हमेशा एक नई कंपनी जन्म लेते रहती है। किसी कंपनी ने बहुत ही बेहतरीन टेक्नोलॉजी, बहुत ही बेहतरीन टेस्ट के साथ बहुत ही कम कॉस्ट में एक बिस्कुट बना दी अपने ब्रांड की। उसकी मार्केटिंग इस गति से बढ़ी, बच्चे खाए बहुत पसंद आया, बड़े ने खाए बहुत पसंद आया, बच्चों ने बच्चों को सजेस्ट किया, बड़ों ने बड़ों को सजेस्ट किया, माँ बाप खुद अपने बच्चों के लिए लेकर आते गए। इस गति से पब्लिसिटी हुआ कि दुनिया भर के जो हजारों बिस्कुट के ब्रांड हैं वो सबसे वो हाई चला गया। अब बाकी के बिस्कुट कंपनी अगर उसके जैसा सेम टू सेम अपने ब्रांड में बिस्कुट नहीं बनाती या अपने आप को अपडेट नहीं करती, उसके टेस्ट को मैच नहीं करती, तो वो लोग ऑटोमेटिक दबते जाएंगे। अब मार्केट में इनके बिस्कुट की डिमांड घट जाएगी। अब उसने एक प्रकार के बिस्कुट के अपनी वैल्यू बढ़ा दी ना, तो अब इनके जैसे हर प्रकार के बिस्कुट बना लेगा। मान लेते हैं वो क्रीम बिस्कुट से फेमस हुआ था, तो नॉर्मल मीठा बिस्कुट, नमकीन बिस्कुट, इस तरह से बहुत सारी चीज़ें बना करके अपने आप को हाई कर लेगा। तो यह स्थिति अपोजिट दिशा में आपको समझना है रुग्णता मतलब अगर नए परिवर्तन हो रहे हैं और आपने उस परिवर्तन को नहीं किया तो आप नीचे दब जाते हैं। तो औद्योगिक बीमारी कैसे आती है? नई तकनीक को ना अपनाने से, ठीक है, सामने वाले को कंपटीशन ना कर पाने से। ये कुछ चीज़ें होती हैं। मैंने एक पॉइंट लिखा, ऐसे आप ढेरों पॉइंट लिख सकते हैं। अचानक लॉकडाउन जैसी स्थिति लग जाना, साल भर दो साल का कर्फ्यू या कुछ आपातकालीन स्थिति आ जाना जिसके कारण आपका व्यवसाय चल ही नहीं पा रहा है, चल ही नहीं पा रहा है, चल ही नहीं पा रहा है, तो आप पूरे घाटे में जा चुके हैं, ठीक है। और ऐसे ढेरों कारण बताना है, कुछ बाहरी तत्व के कारण होते हैं, कुछ आंतरिक तत्व के कारण होते हैं। इन सभी कारणों को आप औद्योगिक रुग्णता में लिख सकते हैं, ठीक है। अगला क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चलिए मैं बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है उदारीकरण। उदारीकरण कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं से ही है, लेकिन फर्स्ट ईयर में इसको काफ़ी विस्तार से दिया गया है और आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए उदारीकरण होता क्या है, देखिए इसमें बताया उन्नीस सौ इक्यानवे के दौरान जब औद्योगिक नीति आई, देखा गया कि बहुत सारे नियम रखे गए थे उससे पहले, अब जब ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित थी और उसके बाद से भी जब कानून बने, बहुत सारे नियम लगा दिए गए थे उन उद्योग धंधों के लिए, फैक्ट्रीज के लिए, जो नए भारत में उभरना चाहते थे, बिजनेस करना चाहते थे, भारत की तरक्की में अपना योगदान देना चाहते थे, उनके लिए इतने सारे नियम, इतने सारे टैक्सेस लगा के रख दिए थे। जमीन पर टैक्स, भवन पर टैक्स, उसके उत्पादन पर टैक्स, उसके विक्रय पर टैक्स। अगर कोई उद्योग हर चीज़ों पर केवल टैक्स भुगतान करते रहे, टैक्स भुगतान करते रहे, मतलब हम ये मान सकते हैं किसी व्यक्ति ने अपना सारा पैसा लगा करके व्यापार शुरू किया है, मार्केट में बेचने से उसको पैसा मिलता है। मान लेते हैं उसने एक लाख लगाकर किसी वस्तु को निर्माण किया, अब वो मार्केट में बेच को बेच करके उसको दो लाख रुपए मिनिमम कमा रहा है, ज़्यादा नहीं, जस्ट डबल। तो एक लाख की लागत लगाकर अगर वो दो लाख पा रहा है, उसमें से अगर गवर्नमेंट ने अस्सी परसेंट पूरा टैक्स ले लिया टुकड़ों में, व्यक्ति के पास बीस परसेंट बचे, एक लाख लगा करके दो लाख कमाया, दो लाख का दस परसेंट बीस हज़ार होता है और बीस परसेंट चालीस हज़ार होता है। तो उसने एक लाख लगाकर अगर सिर्फ चालीस हज़ार पाया तो घाटे सहने के लिए तो बिजनेस नहीं करेगा। और ये जो गवर्नमेंट होती है पूरा एक लाख साठ हज़ार रुपये टैक्स के माध्यम से प्राप्त कर ली। तो ऐसे में कोई व्यक्ति क्यों सोचेगा बिजनेस करने के लिए उस समय भारत में, सोचो। तो ऐसी बहुत सारे नियम थी, बहुत सारे कठोर नियम थे जिसके कारण हाँ विदेशी, विदेशी बोलता हूँ, विदेशी विनिमय काफ़ी समस्या हो चुकी थी, सामान के आवागमन, यातायात की असुविधा इत्यादि ऐसे बहुत सारे कारण थे कि लागत बढ़ जाती थी, सुविधाएं नहीं थी। ऐसे ढेरों कारण के कारण व्यापार करना बहुत मुश्किल हो चुका था। गवर्नमेंट को जब लगा कि इस तरह से तो देश का विकास नहीं हो सकता, इनके लिए नियम में कुछ ढील करना पड़ेगा, तो उदारीकरण में बहुत सारी चीज़ों में ना थोड़ी ढील कर दी गई। मान लो यातायात में बहुत सारे शुल्क लगते हैं और मतलब टोल कटता है, इन सब चीज़ों को घटा दिया गया, कम कर दिया गया या ना के बराबर कर दिया गया। कुछ चीज़ों में पूरा की पूरी ढील कर दी गई। जहाँ नियम था, जैसे हम गाड़ी में चलते हैं, हेलमेट नहीं लगाए तो रोक दिया जाएगा, इस डर में मान लो बाइक लेना ही बंद कर दिए लोग, तो गवर्नमेंट ने उसको ढील कर दी। गवर्नमेंट ने कहा चल ठीक है, आज से हेलमेट की प्रक्रिया बंद, बिना हेलमेट के भी गाड़ी चलाओ, हम नहीं रोकेंगे, तो फिर गाड़ी दौड़ेगी। ऐसे ही ना जब लगा सामान को लाने ले जाने में हर बार टैक्स लग रहा है तो हम बिजनेस नहीं कर रहे हैं, लोग उठ ही नहीं रहे थे बिजनेस करने के लिए, तो उस नियम को बंद कर दिया गया। तो ऐसे बहुत सारे कड़े नियम जो उद्योग से, व्यापार से संबंधित थे, उनमें ढील दे दी गई ताकि ये लोग ऊपर आए, आगे बढ़े और भारत के अंतर्गत बहुत सारे उद्योग स्थापित करें। तो यह नीति कहलाई उदारीकरण, आर्थिक उदारीकरण। तो भारत में आर्थिक उदारीकरण के बहुत सारे कारण हैं, बहुत सारे टॉपिक हैं, इनको आपको पढ़ना पड़ेगा, लेकिन ये था बेसिक चीज़ उदारीकरण का। चलिए अब हम जानते हैं अगला हमारा इंपॉर्टेंट प्रश्न। हाँ, इसके बाद हमारा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अगला जो हमारा प्रश्न है वो है गैट से संबंधित। सुनिए, व्यापार एवं प्रशुल्क सामान्य समझौता गैट को समझाइए, या गेट क्या होता है इनको समझाइए, पूछा जाएगा। तो यहाँ पर गेट का मतलब दरवाजे से नहीं है, गेट एक नियम है। अब वो नियम क्या है सुनिए। गेट एक बहुपक्षीय संधि है जिसमें पारस्परिक अधिकारों एवं दायित्वों को महत्व दिया जाता है। यह समझौता उन्नीस सौ सैंतालीस में जिनेवा में हुआ था, जिसमें यह निर्णय लिया गया था कि राष्ट्रों के बीच व्यापारिक संबंधों को बढ़ाया जाए तथा बहुपक्षीय व्यापारिक व भुगतान को के सिद्धांत को अपनाया जाए। इस बैठक में भारत सहित तेईस राष्ट्रों ने व्यापारिक क्षेत्रों में पक्षपात हटाने तथा तट करों में कमी करने के लिए तीस अक्टूबर को इस समझौते पर हस्ताक्षर किया। सुनना ध्यान से, पहला क्या क्या उद्देश्य रहे? सदस्य देशों के नागरिकों के जीवन स्तर को ऊंचा उठाना है, ये पहला हुआ। दूसरा, व्यापारिक क्षेत्र से भेदभाव को दूर कर देना है। तीसरा, व्यापार के न्यायोचित नियम बनाना होगा व्यापार के लिए। चौथा, विश्व के उत्पादन और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देना होगा। विश्व के विश्व के उपलब्ध साधनों का अधिकतम उपयोग करना होगा और वास्तविक आय एवं प्रभावपूर्ण मांग में वृद्धि करनी होगी। ये कुछ उद्देश्य रखे गए। इसके मुख्य कार्य क्या थे? पहला, यह सदस्य देशों की वार्ता का एक मंच होगा जहां बैठकर वे व्यापार संबंधित विचार और विमर्श करेंगे। दूसरा, यह सदस्य देशों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की एक आचार संहिता व नियमावली है जिसके परिपालन से व्यापार की समृद्धि की संभावना है। तीसरा, यह एक ऐसा मंच है जहां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधी प्रमुख समस्या एवं विवादों की ऐच्छिक हल ढूंढना ढूंढ लिया जाता है।
गेट के सिद्धांत में अगला पॉइंट है, पहला, बिना किसी भेदभाव के विभिन्न देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किया जाएगा। तो जैसे कई देशों के बीच में मतभेद चलते रहते हैं, लड़ाई झगड़े चलते रहती हैं, तो इन सभी से ये दूर रहेगा। आपके मतभेद ठीक है पर व्यापार व्यापार इससे प्रभावित नहीं होना चाहिए। दूसरा, विदेशी व्यापार को प्रभावित करने के लिए केवल प्रशुल्क के दरों को सहारा लिया जाए। अगर विदेशी व्यापार को बढ़ावा देना है तो विदेशी प्रशुल्क जो रखे गए हैं उनको सहारा लिया जाना चाहिए। एक देश दूसरे देश के लिए क्षतिप्रद नीति अपनाने से पूर्व उस देश से विचार विमर्श करें। मतलब एक देश दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। अगर कुछ नियम में बदलाव करने हैं तो उनसे बातचीत करना पड़ेगा, तब जाकर के कुछ नियम में परिवर्तन किया जाना चाहिए। अगला, ऐसे कदम उठाए जाएं जिनसे प्रशुल्क दरों में परस्पर विचार विमर्श के माध्यम से कमी की जा सके, है ना। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो गेट के बारे में है। तो आप कुल मिलाकर ये समझ गए होंगे कि गेट एक ऐसी नीति थी जहाँ पर व्यापार से संबंधित चर्चा या विचार विमर्श करने के लिए एकत्रित हुए जाते थे और लोग लोग नहीं मतलब वह देश के नागरिक जो उसमें शामिल हैं गेट के नियम में, वह मिल करके बात करते थे, विचार विमर्श करते थे कि क्या नियम होने चाहिए व्यापार के लिए हमारे देश में, जिनको सरलता से लागू किया जाए और सबको पालन करना है। ठीक है, चलिए अगला हम पॉइंट पढ़ते हैं, विश्व व्यापार संगठन। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना इसके पूर्ववर्ती गैट के उरुग्वे चक्र की लंबी वार्ता उन्नीस सौ छियासी से तिरानवे के परिणाम स्वरूप हुई थी। इसकी स्थापना के लिए उरुग्वे चक्र के समझौते पर मोरक्को के मराकश नगर में अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में गैट के सदस्य राष्ट्रों ने हस्ताक्षर किए थे। जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे से इसकी विविध स्थापना हो गई और इसने विश्व व्यापार के नियम के लिए औपचारिक संगठन के रूप में गैट का स्थान ले लिया। एक अनौपचारिक संगठन के रूप में ही उन्नीस सौ अड़तालीस में विश्व व्यापार संगठन नियम नियमन करता चला आ रहा है। तो गैट के बाद अगर कोई चीज़ फेमस है तो ये है डब्ल्यू टी ओ, विश्व व्यापार संगठन। इसमें विश्व भर के ऐसे बहुत सारे विकसित या विकासशील देश शामिल हैं जो अपने देश को और विकसित करना चाहते हैं, विकासशील देश और उसको आगे बढ़ाना चाहते हैं और इसलिए वे आपस में एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। इसमें विश्व व्यापार संगठन से संबंधित बहुत सारे नियम हैं जिनको सबको पालन करना होता है, सबकी सहायता होती है ताकि एक के साथ साथ सभी की तरक्की हो सके, सब एक दूसरे की सहायता कर सके और सभी देश आपस में मिलजुल कर एकाग्र होकर के रहें। तो विश्व व्यापार संगठन के कुछ उद्देश्य हैं, सिद्धांत है, आपको पढ़ना पड़ेगा। यहाँ से आपके क्वेश्चन आते हैं पूरे पंद्रह नंबर के। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आएंगे और इसके बड़े क्वेश्चन भी आएंगे। गैट और विश्व व्यापार में अंतर भी पूछा जाता है, तो ये भी आपको पढ़ लेना है। ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। ठीक है, अंकटाड के प्रमुख कार्य और अंकटाड होता क्या है ये आपको समझना है। तो ये है कहाँ पर वैसे मैं ये देखता हूँ। वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा में उन्नीस सौ इकसठ से सत्तर को विकास दशक घोषित किया गया। इनका उद्देश्य विकासशील देशों की आय में पाँच परसेंट वृद्धि करना। इनकी पूर्ति के लिए जिनेवा में एक विश्व व्यापार संगठन एवं विकास सम्मेलन बुलाया गया था, जो कि तेईस मार्च उन्नीस सौ चौंसठ में से जून उन्नीस सौ चौंसठ तक चला। इस सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधी विश्व व्यापार नीति निर्धारण की गई, समस्याओं को सुलझाने के लिए युक्तियां सोची गई। इस, इसे प्रथम सम्मेलन अनटॉक्ड जो मैंने बताया उसको कहा जाता है। अब इसके प्रमुख कार्य है संपूर्ण विश्व में विकासशील एवं विकसित देशों के मध्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को प्रोत्साहन करना ताकि उनके आर्थिक विकास की गति, इनको आर्थिक विकास की गति प्रदान की जा सके। अगला पॉइंट है इसमें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और आर्थिक विकास से संबंधित समस्याओं के संबंध में नीति व सिद्धांतों का निर्माण करें इत्यादि। छह पॉइंट है इसमें जो आपको पढ़ना पड़ेगा। ये भी बिल्कुल व्यापार से संबंधित है। और ठीक, बाकी के तो थ्योरीज आपको समझ में आ जाएंगे, बाकी का ज़्यादा टफ नहीं है, पर हाँ जो बीच बीच में बहुत इंपॉर्टेंट थे ना, ये आपको जानना चाहिए था। वैसे एक पॉइंट है आपका आर्थिक नियोजन। आर्थिक नियोजन में हम उन टॉपिक्स को पढ़ते हैं जिसमें किसी देश के अंतर्गत जो वहाँ के मुखिया होते हैं, प्रधानमंत्री, विदेश मंत्री, रक्षा मंत्री, वित्त मंत्री, मुख्यतः प्रधानमंत्री, जो अपने देश के अंतर्गत गत पाँच वर्षों में, आने वाले पाँच वर्षों में क्या करने वाले हैं, इनकी रूपरेखा वो तैयार करते हैं। तो उस पंचवर्षीय योजना में पूरे पाँच साल के लिए देश में किन किन चीज़ों पर पैसे खर्च होंगे, किन चीज़ों से पैसा प्राप्त हो जाएगा, क्या नया डेवलपमेंट करना है इत्यादि बातों का उल्लेख होता है। अगर उन योजनाओं पर उन्होंने सफलता प्राप्त नहीं की या उन योजना के अनुसार काम नहीं किया तो फिर सरकार अगले अगले साल या अगली बार चुनाव में वोट मांगने के लायक नहीं रहते, क्योंकि जो वादे करने होते हैं, जो उन्होंने वादा किया होता है, उन पे उनको काम करना पड़ता है। तो वादा अलग चीज़ है, लेकिन पंचवर्षीय योजना में सभा, संसद सभा में आ, उनके द्वारा बताया जाता है कि वो अब क्या-क्या चीज़ों पर पैसा खर्च करने वाले हैं, पैसा कहाँ से प्राप्त करेंगे, कैसे देश का विकास करेंगे, किसानों के साथ क्या होगा इत्यादि समस्त चीज़ें जो देश के अंतर्गत हैं उनके लिए योजना बनाई जाती है।
यह योजना जो देश की तरक्की के लिए हो, देश के विकास के लिए हो, यह पंचवर्षीय योजना कहलाती है, जो हर पाँच साल में बनाए जाते हैं। ठीक है, हर बार जब एक नई सरकार आती है वो पंचवर्षीय योजना लेकर के आती है। इसके सफलता के कारण, इसके असफलता के कारण दोनों चीज़ें आपको थ्योरी डिटेल से पढ़नी पड़ेगी। इसी तरह से मैं हर एक इंपॉर्टेंट विषय के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की थ्योरी एक्सप्लेन करके लाऊंगा, जहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट बताऊंगा। आपको इनमें से जो भी थ्योरी समझ में नहीं आता ना, आप उसको पढ़िए और गोला करके रखिए, और मुझे जब भी मैं लाइव आऊँ तो मुझे कमेंट करके बताइए कि सर ये वाला टॉपिक समझाइए, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है। मैं कोशिश करूँगा उसको बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन करने का, ताकि सुन के समझ के आप उसको याद कर पाएँ, अच्छे से रिलेट कर पाएँ और अच्छे से पढ़ करके एग्जाम में बहुत अच्छे से लिख पाएँ। तो इसके लिए पहले आपको बुक पढ़ना है, जो चीज़ समझ में नहीं आता उसको गोला करके मुझे पूछना है, ठीक है। बाकी मैंने आपको एमपी क्वेश्चन बताना बताया है, उनको आपको बिल्कुल पढ़ना है, उसको छोड़ना नहीं है। वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, ताकि हर बच्चा इस वीडियो को देख करके एमपी क्वेश्चन सीख सके, उनको पढ़ने का तरीका जान सके और अच्छे से याद करके एग्जाम में अच्छे नंबर से पास हो सके। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। I hope आप वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। Bye bye.